Hello everyone, welcome to my youtube channel World of Vicky Suman. मैं हूं सुमन और आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूं Matar Paneer बनाने की रेसिपी। जैसा कि अभी आपने देखा फ्रेंड्स, मैंने Matar Paneer कितना ही अच्छा बनाया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल दिख रहा है मेरा Matar Paneer. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि मैंने Matar Paneer किस तरीके से बनाया। Matar Paneer खाने में जितने ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है फ्रेंड्स, उतनी ही ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो चलिए इसे बनाना सीख लेते हैं। कढ़ाई को मैंने प्रीहीट कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सरसों का तेल। सरसों का तेल आप Matar Paneer की क्वांटिटी के हिसाब से ले लें फ्रेंड्स। अब मेरा तेल हीट हो चुका है, तो अब मैं सबसे पहले पनीर फ्राई करके निकाल लूँगी। पनीर को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। अब सारे पनीर को कढ़ाई में डाल देना है आपको। अब पनीर को हमें बिल्कुल थोड़ा सा फ्राई करना है फ्रेंड्स। आप ज़्यादा फ्राई कर देंगे तो पनीर टाइट हो जाएगा, तो बिल्कुल थोड़ा सा फ्राई करके इसे हमें इसी तरीके से निकाल लेना है। पनीर फ्राई हो चुका है फ्रेंड्स, मैं निकाल कर एक कटोरी में इसे रख ले रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो लाल सूखी मिर्च, दो तेज़पत्र, इन्हें भी हमें अच्छे से तेल में फ्राई कर लेना है। अब इन्हें भी निकाल के मैं रख ले रही हूँ। इसके बाद मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ बटर। बटर मैंने लगभग एक चम्मच लिया है। अब ना तेल का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो चुका है फ्रेंड्स, क्योंकि मैंने इसमें पनीर तला था तो थोड़ा सा घी का फ्लेवर आ चुका है। बटर मैंने डाल दिया है, सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्र का भी फ्लेवर अच्छे से आ चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कटे हुए प्याज। प्याज को मैंने एकदम पतले स्लाइसेस में काटा है। अब प्याज को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और दो मिनट तक हमें इसे भुनना है। ये देखिए फ्रेंड, दो मिनट हो चुके हैं, प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इस तरीके से क्रश कर ले रही हूँ ताकि प्याज थोड़ी सी बारीक हो जाए और ग्रेवी इसकी बहुत अच्छी बने। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे मैंने आठ से दस कलियाँ लहसुन की और हाफ इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे मिक्सर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब अदरक और लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकलने तक हमें इसे भी फ्राई करना है। तो ये आप देख सकती हैं फ्रेंड्स, अदरक लहसुन प्याज सब कुछ अच्छे से फ्राई हो चुका है, एकदम मिक्स हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर बिल्कुल चुटकी भर लेना है आपको। ये भुन चुका है फ्रेंड्स हल्दी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। नमक मैंने स्वाद के अनुसार लिया है।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और चुटकी भर गोल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो गोल मिर्च स्किप भी कर सकती हैं। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर तक लो फ्लेम पे हमें भुनना है। ये देखिए फ्रेंड्स, मुझे थोड़ी देर हो चुका है भुनते हुए और मसालों का कलर भी अच्छा आ चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सब्ज़ी मसाला। आपके पास अगर Matar Paneer मसाला हो तो आप वो यूज़ करें, मेरे पास नहीं था तो मैं सब्ज़ी मसाला डाल रही हूँ। अब इसे भी डालकर थोड़ी देर तक मिक्स करके भुनना है इसी तरीके से। और आप देख सकती हैं फ्रेंड्स, कितना सुंदर मसाले का कलर आ चुका है और मसाले अच्छे से भुन भी चुके हैं। ये देखिए। तो अब मैं ले रही हूँ हरे मटर। ये ठंड में मिलने वाली मटर छीमी है फ्रेंड्स, इससे Matar Paneer बहुत ही अच्छी बनती है। अब इसे मिक्स करके अच्छे से थोड़ी देर तक भून लेना है हमें। ध्यान रहे फ्रेंड्स, इसे थोड़ी देर ही भुनना है। अगर आप ज़्यादा भून लेंगी ना तो मटर बिल्कुल सिकुड़ जाएगा और उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो बस थोड़ी देर हो चुका है लो फ्लेम पे भूनते हुए मुझे। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टोमेटो केचप। आप देख सकती हैं फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक चम्मच टोमेटो केचप यूज़ किया है। इससे ना बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आता है Matar Paneer में। तो इसे भी मिक्स करके अच्छे से थोड़ी देर तक भून लेना है आपको। बस भुन चुका है तो मैं इसमें डाल रही हूँ अब बटर एक चम्मच। बटर को भी अच्छे से मेल्ट कर लेना है आपको इसमें। बटर मेल्ट हो चुका है फ्रेंड्स, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी धनिया की पत्ती। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। अब मैं इसमें फ्राई किए हुए पनीर, तेज़पत्र और लाल मिर्च सब ऐड कर देती हूँ। अब एक बार इन सभी को मिक्स कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। पानी बिल्कुल थोड़ा सा ही यूज़ करना है हमें। ज़्यादा पानी डाल देने से ग्रेवी पतली हो जाएगी तो ये बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी नहीं बन पाएगी। तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालें, जितना ज़रूरत हो उतना ही डालें।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ हाफ़ ग्लास पानी ही डाला है। अब मैं इसे पाँच मिनट ढक कर पकाऊंगी। पाँच मिनट हो चुका है फ्रेंड्स, अब मैं ढककर हटाकर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, Matar Paneer का कलर कितना सुंदर लग रहा है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल दिख रहा है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। इसी तरीके से आप भी अपने घर पर बनाएं और खाएं। मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी मेरी सब्ज़ी बनाने की स्टाइल। और मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो मेरे वीडियोस को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जो भी वीडियोस बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो thanks for watching, bye bye friends.